रुबीना दिलेक एजाज और पवित्रा एली जैस्मीन से पूछना चाहती हैं ये सवाल सवाल सुनकर भड़क जाएंगे कपल आखिर क्या पूछना चाहती हैं रुबीना दिलेक चले जानते हैं पुरी खबर डीटेल में रुबीना दिलेक टीवी की पॉपलर एक्टरिस में से एक है जो की बिग बॉस सीजन 14 में नजर आई थी और शो के दौरान विनर बन कर भी निकली उन्होंने इस शो से अच्छी खासी पॉपलरिटी बटोई और इसी के साथ बता दे कि सोशल मीडिया पर रुबीना दिलेक की इस शो की चलते अच्छी खासी फैन फॉलोविंग मिल चुकी है वहीं उन्होंने घर के अंदर रहकर कुछ रिष्टे बनाए हाला कि वह रिष्टे ज्यादा वक्त तक नहीं ठीके बता दे कि फैन्स है और मीडिया हैं जो अक्सर उन्हीं रिष्टों पर सवाल करते हुए नजर आते हैं और रुबीना दिलेख हैं जो हमेशा उस पर चुपी साती हुई नजर आई हैं लेकिन इस बार रुबीना दिलेख सामने से खुला सर करती हुई नजर आई हैं कि वो एली जैस्मीन और एजास पवित्रा से कुछ सवाल करना चाहती हैं जी हाँ एक मीडिया पोर्टल से इंटर्व्यू के दोरान रुबीना ने कहा कि मैं एली जैसमीन से ये पूछना चाहती हूँ कि आखिर वो कब शादी करेंगे और जैसमीन कब शिफ्ट होगी वहीं एजास पवित्रा से ये पूछना चाहती है रुबीना दिलेक आखिर एजास इतने सक्त क्यों है वहीं ये सवाल पवित्रा से भी करना चाहती है रुबीना दिलेक विल इन सवालों का ये कपल्स क्या जवाब देते हैं ये तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा खैर रुबीना दिलेक ने जो सवाल किया है वो सवाल सुनकर कहीं न कहीं जस्मीन और एजास भड़कते हुए नजर आ सकते हैं विल क्या कहना है आपको आप हमारे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं टेलेवेजन की लेटेस्ट अपडेट्स और शिटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले